नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के HPEXAMAFFAIRS में। आज हम जनरल Science के क्वेश्चन करने वाले हैं जो भी आज तक एचपी Allied Services के एग्जाम में पूछे गए हैं। हाल फिलहाल में जो है 24 पोस्टें एचपी Allied Services की Himachal Pradesh में आई है और ये जो वैकेंसीज है इंक्रीज भी हो सकती है क्योंकि इसमें जो है एक्साइज एंड टैक्सेशन इंस्पेक्टर की पोस्ट अभी ऐड नहीं हुई है, तो फ्यूचर में जो है वैकेंसीज इंक्रीज भी हो सकती है और काफ़ी लंबे टाइम बाद जो है Allied Services का एग्जाम हिमाचल में होने जा रहा है। तो मैंने जो जनरल Science के सारे क्वेश्चन थे आज तक एचपी Allied Services में पूछे गए वो सारे इस PDF में डाल दिए। आपको Science का लेवल पता लग जाएगा कि जो Science है वो किस लेवल की पूछी जाती है एग्जाम में। और आप सभी को पता है जो प्री एग्जाम है उसमें लगभग 200 क्वेश्चन जो है आपसे पूछे जाएंगे, तो 200 में से 20 क्वेश्चन जो है Science के रहते हैं। तो देख लीजिए लेवल क्या है Science का। फर्स्ट क्वेश्चन है which of the following has the highest velocity. तो आपको बताना है इनमें से सबसे ज़्यादा वेलोसिटी किसकी है, कॉस्मिक रेज की है, लाइट की है, इलेक्ट्रॉन की है या सुपरसोनिक वेव की है। तो बताइए सबसे ज़्यादा जो वेलोसिटी है वो किसकी है, ठीक है, सबसे ज़्यादा स्पीड किसकी है। फर्स्ट का जो राइट आंसर है वो है लाइट। तो लाइट जो है उसकी मैक्सिमम स्पीड है। लाइट आपने देखा ही जैसे सन से अर्थ में आने में उसे 8 मिनट से लगभग कुछ लगता है, 8 मिनट कुछ सेकंड लगते हैं। तो जो लाइट है उसकी स्पीड सबसे ज़्यादा है। जैसे यहाँ सुपरसोनिक वेव दिए हमारे, जैसे फाइटर प्लेन्स है वो क्या है अब सुपरसोनिक स्पीड से चलते हैं। जैसे साउंड की स्पीड से जो ज़्यादा चलता है उसे सुपरसोनिक स्पीड बोलते हैं, ठीक है। तो मगर यहाँ पर जो ऑप्शन है सबसे ज़्यादा स्पीड किसकी है, लाइट की, ठीक है। लाइट की जो है वो मैक्सिमम स्पीड है। First right answer option B है। सेकंड देखिए velocity of light is maximum in, तो आपको बताना है जो लाइट है उसकी स्पीड यानी वेलोसिटी सबसे ज़्यादा किस में है, डायमंड में है, वाटर में है, वैक्यूम में है, हाइड्रोजन में। तो बताइए कौन से मीडियम में जो है लाइट की सबसे ज़्यादा वेलोसिटी है। सेकंड का राइट आंसर क्या है, सेकंड का जो राइट आंसर है वो है वैक्यूम। तो वैक्यूम में जो है लाइट की सबसे ज़्यादा वेलोसिटी है। सेकंड का राइट आंसर ऑप्शन सी है। थर्ड देखते हैं अ लाइट ईयर is, तो आपको बताना है लाइट ईयर है क्या चीज़, ठीक है। ऑप्शन भी दे रखे हैं, the amount of light given off by sun in 1 year, तो इसको कट कर दो, ये राइट आंसर नहीं होगा। The distance travel by light in 1 year in vacuum, हाँ ये हो सकता है। The year in which February is of 28 days, ये भी कट कर दो। Time taken by light to reach the earth from sun, ठीक है, तो बी और डी में इसका राइट आंसर होगा। थर्ड का राइट आंसर क्या है, थर्ड का जो राइट आंसर है वो है the distance travelled by light in 1 year in vacuum. तो जो डिस्टेंस लाइट ट्रेवल करती है एक साल में वैक्यूम में उसे क्या बोलते हैं, अ लाइट ईयर, ठीक है। थर्ड का राइट आंसर ऑप्शन बी है। फोर्थ देखते हैं, Einstein was awarded Nobel prize for which one of the theories. तो ये चार थ्योरीज है आइंस्टाइन ने दिया, आपको बताना है इनमें से कौन सी थ्योरी के लिए जो है आइंस्टाइन को नोबेल पुरस्कार मिला है। तो थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी ये भी आइंस्टाइन ने दी है, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट भी आइंस्टाइन ने बताया है, थ्योरी ऑफ स्पेसिफिक हीट भी और थ्योरी ऑफ ब्राउनियन मोशन भी। तो आइंस्टाइन को बताइए इन चारों में से किसके लिए जो है नोबेल प्राइज मिला है। फोर्थ का राइट आंसर क्या है, फोर्थ का जो राइट आंसर है वो है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में क्या होता है, जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो इजेक्ट होते हैं मेटल की सरफेस से, जैसे ही उस पर लाइट जो है इंसिडेंट होती है, लाइट पड़ती है। तो इसी इफेक्ट को जो है किसने बताया है, आइंस्टाइन ने बताया, ठीक है। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट जो है आइंस्टाइन ने बताया और उसी के लिए जो है उसे नोबेल प्राइज मिला है। फोर्थ का राइट आंसर ऑप्शन बी है। फिफ्थ देखिए, the energy of photon of wavelength is, तो आपको जो है फोटोन की एनर्जी बतानी है, ठीक है। फोटोन की एनर्जी क्या होती है, एनर्जी को ई लिखते हैं, एच वी, ठीक है। एच क्या है, ये प्लैंक्स कांस्टेंट है, और वी क्या है, ये फ्रीक्वेंसी है। तो फ्रीक्वेंसी को वी को कैसे लिख सकते हैं, सी बाय लैम्डा। सी क्या है, स्पीड ऑफ लाइट हो गई, और लैम्डा क्या है, यहाँ वेवलेंथ है। तो इसको अगर आप मिक्स करोगे तो कैसे लिखोगे, ई इक्वल टू एच यहाँ पर है, एच का एच रहने दो, वी की जगह सी बाय लैम्डा लिख दो। तो इसका राइट आंसर क्या है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। एच क्या है, ये प्लैंक्स कांस्टेंट है, सी क्या है, स्पीड ऑफ लाइट है, और लैम्डा क्या है, ये वेवलेंथ है, ठीक है। तो यहाँ पर energy of photon of wavelength क्या है, यहाँ पर ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। फिफ्थ का राइट आंसर ऑप्शन बी है। चलिए सिक्स देखते हैं, the xylem in plants are responsible for. तो जाइलम जो है प्लांट में किस लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, तो बताइए किस लिए होता है, ट्रांसपोर्ट ऑफ वाटर के लिए, ट्रांसपोर्ट ऑफ फूड के लिए, ट्रांसपोर्ट ऑफ अमीनो एसिड्स के लिए, या ट्रांसपोर्ट ऑफ ऑक्सीजन के लिए। तो जाइलम जो है वो प्लांट में किस लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ट्रांसपोर्ट ऑफ वाटर। तो वाटर जो है वो जाइलम के थ्रू ही प्लांट में जो है ट्रेवल करता है। तो सिक्स का राइट आंसर ऑप्शन ए है। एक फ्लोएम भी होता है, फ्लोएम जो होता है वो किस लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, वो होता है फूड के लिए, ठीक है। जो फूड है वो ट्रांसपोर्ट किसके थ्रू होता है, फ्लोएम के थ्रू होता है। तो यहाँ पर हमसे वाटर पूछा है, तो इसका राइट आंसर क्या है, सिक्स का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। सेवन्थ है, where do plant store resin and gums. तो जो प्लांट है वो रेजिन्स और गम्स को कहाँ स्टोर करता है, ओल्ड फ्लोएम में, ओल्ड जाइलम में, क्लोरोप्लास्ट में या इटियोप्लास्ट में। तो जो प्लांट है वो रेजिन और गम्स को कहाँ स्टोर करता है। सेवन्थ का राइट आंसर क्या है, सेवन्थ का जो राइट आंसर है वो है ओल्ड जाइलम, ठीक है। ओल्ड जाइलम इसका राइट आंसर है। जो प्लांट है वो रेजिन्स और गम्स को कहाँ स्टोर करता है, ओल्ड जाइलम में जो है स्टोर करता है। सेवन्थ का राइट आंसर ऑप्शन बी है। तो आपको आइडिया लग रहा होगा कि बायोलॉजी के कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, केमिस्ट्री के कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं, फिजिक्स के कैसे आ रहे हैं। एट देखिए, what is the major driving force for movement of water in the xylem during the day. तो जाइलम में दिन के दौरान पानी की गति के लिए प्रमुख प्रेरक बल क्या है। तो जो जाइलम है उसके थ्रू जो है वाटर प्लांट में जो है मूव करता है। तो मेजर ड्राइविंग फोर्स क्या है, रूट प्रेशर है, ट्रांसपिरेशन है, फोटोसिंथेसिस है, गुटेशन। तो प्रोसेस बोल रहा है एक तरह से कि यहाँ कौन सी प्रोसेस है जिससे जो है वाटर जो है ट्रेवल करता है, तो उसे ट्रांसपिरेशन बोलते हैं। ट्रांसपिरेशन में क्या होता है, जो वाटर की मूवमेंट होती है वो थ्रू आउट प्लांट होती है, और जो एरियल प्लांट्स होते हैं प्लांट के, जैसे कि फ्लावर हो गया, स्टेम हो गया, लीव्स हो गया, वहां से जो है एक्सेस वाटर एवोपरेट कर जाता है। तो इसी पूरी प्रोसेस को क्या बोलते हैं, ट्रांसपिरेशन बोला जाता है। तो यहाँ पर पूछा है what is the major driving force for movement of water in the xylem during the day, तो उसे ट्रांसपिरेशन बोलते हैं। एट्थ का राइट आंसर ऑप्शन बी है। नाइन देखिए, which of the following is not a component of chlorophyll. तो आपको बताना है इन चारों में से कौन सा जो है क्लोरोफिल का एक कंपोनेंट नहीं है। तो क्लोरोफिल जो होता है उसका डायग्राम कैसे होता है, जो मैग्नीशियम है वो सेंटर में होता है, उससे जो है नाइट्रोजन जुड़े होते हैं, लॉन्ग हाइड्रोकार्बन चेन्स भी होती है। तो हाइड्रोकार्बन चेन मतलब हाइड्रोजन भी हो गया, कार्बन भी हो गया, मैग्नीशियम आप देख सकते हो सेंटर में होता है तो मैग्नीशियम भी हो गया, जो कैल्शियम है वो नहीं होता। तो इसका राइट आंसर क्या है, कौन सा इनमें से क्लोरोफिल का कंपोनेंट नहीं है, वो कैल्शियम जो है क्लोरोफिल का कंपोनेंट नहीं है। क्लोरोफिल क्या करता है, प्लांट में जो लाइट होती है उसे जो है एब्जॉर्ब करता है, कैप्चर करता है, और जो क्लोरोफिल है वो प्लांट में कहाँ मिलता है, क्लोरोप्लास्ट में मिलता है, ठीक है। तो उसमें मेजर कंपोनेंट क्या होगा, कार्बन भी है, मैग्नीशियम भी है, हाइड्रोजन है। जो कैल्शियम है वो क्लोरोफिल में नहीं होता। नाइन्थ का राइट आंसर ऑप्शन ए है। टेंथ देखिए, which one of the following is called the power house of the cell. तो आपको बताना है इन चारों में से किसे power house of the cell बोलते हैं, गोल्गी बॉडी, माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम या लेसोसोम। तो बताइए किसे जो है power house of the cell बोलते हैं। तो टेंथ का राइट आंसर क्या है, टेंथ का जो राइट आंसर है वो है माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया में क्या होता है, ये जो है एटीपी जो है उसे प्रोड्यूस करता है, तो इसे जो है पावर हाउस ऑफ सेल भी कहते हैं। अगर आप अलाइड का कंप्लीट स्टडी मटेरियल लेना चाहते हो तो इस नंबर पे आप हमें WhatsApp कर सकते हो। मैंने कंप्लीट स्टडी मटेरियल बना दिया, पिछली बार के सिलेक्टेड स्टूडेंट्स हैं उनके साथ मिलकर जो है इस पूरे मटेरियल को बनाया गया। आपको जो है हिमाचल जीके के डिस्क्रिप्टिव नोट्स मिलेंगे, हर एक चीज़ कवर की है, पॉलिटी, हिस्ट्री, आपको साथ में जो है उसके एमसीक्यू मिलेंगे। इंडियन जीके भी सेम हमने हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमी हर एक चीज़ कवर करके एक साल के करंट अफेयर, करंट अफेयर जो है अलाइड एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो करंट अफेयर भी आपको मिलेंगे, वो भी डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में, ठीक है। डिस्क्रिप्टिव होंगे, हर एक क्वेश्चन के साथ उनका पूरा रीजन बताया होगा कि हाँ ये कैसे हुआ, तो पूरे करंट अफेयर आपको एक साल के इसमें प्रोवाइड किया जाएंगे। और दस लेटेस्ट पैटर्न पे टेस्ट सीरीज, एक जो मॉक टेस्ट होगा उसमें दो सौ क्वेश्चन होंगे, तो जो मॉक टेस्ट है वो सारे मैंने बनाए, दस आपको फुल लेंथ मॉक टेस्ट इसमें दिए जाएंगे। महात्मा गांधी से रिलेटेड भी जो है सात से दस क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, डिजास्टर मैनेजमेंट से रिलेटेड सात से दस क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, तो हर एक चीज़ कवर की गई है। आपको बस इस नंबर पर WhatsApp करना है और आपको डिटेल मिल जाएगी। अगर आप कहीं और से टेस्ट सीरीज ही बाय करोगे तो वही आपको हज़ार रुपये की मिलेगी, मगर जो हम पूरा मटेरियल है वो आपको सेवन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में देंगे। सेवन नाइन्टी नाइन में कंप्लीट स्टडी मटेरियल मिलेगा, जिसके बाहर आपको कुछ भी देखने की जरूरत नहीं है। तो काफ़ी टाइम बाद जो है अलाइड की वैकेंसीज आई है और पूरा जो है एग्जाम रेलिवेंट, एग्जाम स्पेसिफिक जो मटेरियल है हमने बना दिया। तो इस नंबर पे WhatsApp करके जो है आप डिटेल ले सकते हैं। बाकी हम जो है इलेवंथ क्वेश्चन देखते हैं, what do gastric gland secrete. तो जो गैस्ट्रिक ग्लैंड्स है वो क्या सेक्रेट करते हैं, H C L only, H C L and pepsin only, H C L pepsin and mucus, H C L amylase and mucus. तो जो गैस्ट्रिक ग्लैंड्स होते हैं वो क्या सेक्रेट करते हैं, इलेवंथ का राइट आंसर क्या है, H C L pepsin and mucus, ठीक है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। एच सी एल क्या करता है, एच सी एल जो है बैक्टीरिया को किल करता है। पेप्सिन क्या करता है, पेप्सिन जो है डाइजेशन में हेल्प करता है प्रोटीन की। म्यूकस क्या करता है, ये जो इनर लाइनिंग होती है स्टमक की उसे प्रोटेक्ट करता है। तो जो गैस्ट्रिक ग्लैंड्स है ये तीनों को सेक्रेट करते हैं, H C L, pepsin and mucus. Eleventh का राइट आंसर ऑप्शन सी है। ट्वेल्थ देखिए, in human beings where does peristaltic movement occur. तो यहाँ पर बोल रहा है जो ह्यूमंस होते हैं उनमें पेरिस्टाल्टिक जो मूवमेंट है वो कहाँ पर अकर होती है। जैसे कि आपको बताऊँ पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट क्या होगी, ये एक वेव लाइक, जैसे ऑटोमेटिक वेव लाइक मूवमेंट है। जैसे आप खाना खाते हो, मुंह से स्वालो करते हो तो आपके थ्रोट में जाता है, फिर स्टमक में, इंटेस्टाइन में जाता है, तो एक जो है ऑटोमेटिक मूवमेंट टाइप है, ठीक है। तो उसे जो है पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट बोलते हैं। तो ये कहाँ होती है, ऑल अलॉन्ग द गट्स होती है, ठीक है। ऑल अलॉन्ग द गट जो है ये मूवमेंट होती है। जैसे खाना डाइजेस्ट किया, थ्रोट में गया, फिर स्टमक में, आइंस्टाइन में जो जाता है एक वेव लाइक मूवमेंट में जाता है। तो ट्वेल्थ का राइट आंसर क्या है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। थर्टीन देखते हैं, the image formed by a concave mirror is real Inverted and of the same size as that of an object, the position of the object is. तो सबसे पहले हमें क्या बनाना पड़ेगा, यहाँ पर कॉन्केव मिरर बनाना पड़ेगा, ठीक है। कॉन्केव मिरर बना देते हैं, ये हमारा कॉन्केव मिरर है। फिर इसमें बोल रहा है जो एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है, यहाँ पर मान लीजिए ऑब्जेक्ट है, ठीक है, तो इसकी जो इमेज बन रही है वो कैसी बन रही है, रियल बन रही है, ठीक है, रियल बन रही है और सेम साइज की। तो रियल का मतलब जो आपका मिरर है उसके इस साइड ही बनेगी, ठीक है, अगर दूसरी साइड बनती है तो वर्चुअल होती है, तो इस साइड ही बननी चाहिए क्योंकि वो जो है रियल है। और इसने बोला इन्वर्टेड, तो हमने नीचे की साइड को जो है इमेज बनाई है। तो ये कैसे गई होगी, जो इसकी आप डायग्राम देखोगे कैसे जाएगा, यहाँ से जो है रेज जाएगी, फिर यहाँ से जाएगी, फिर यहाँ पर जाएगी, तो सेम साइज़ की बन रही है। तो यहाँ पर जो है ये कहाँ से जानी चाहिए, फोकस से जानी चाहिए, तभी सेम साइज़ की बनेगी, ठीक है। तो आपसे पूछा है जो ऑब्जेक्ट है वो कहाँ प्लेस किया होगा, तो वो कहाँ किया होगा, सी में, ठीक है, सेंटर ऑफ कर्वेचर में जो है उसे जो है प्लेस किया जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, एट सी, ठीक है, एट सी इसका राइट आंसर है। जो ऑब्जेक्ट है वो सी पे होगा, सेंटर ऑफ कर्वेचर में, यहाँ पर स्टैंड है, ठीक है, और जो इमेज है वो कैसी बन रही है, रियल बन रही है, तो जो है मिरर के इसी साइड बनेगी जहाँ ऑब्जेक्ट है, मगर इन्वर्टेड बोला है तो निचले वाली साइड जो है यहाँ पर जो है ये वर्चुअल जो है इमेज बन गई, ठीक है, वर्चुअल नहीं रियल इमेज है, रियल मतलब इसी साइड बनेगी मिरर की, वर्चुअल होती है तो दूसरी साइड बनी थी, और इन्वर्टेड है तभी हमने नीचे को बना दी, और जो इसकी रेज है वो फोकस से जाएगी तभी जो है आपका ये बनेगा। तो इसका राइट आंसर क्या है, कहाँ पर होगा आपका ऑब्जेक्ट, ये होगा सेंटर ऑफ कर्वेचर में, सी इसका राइट आंसर है। थर्टीन का राइट आंसर ऑप्शन सी है। चलिए फोर्टीन देखते हैं। What will happen to a ray after passing through the principal focus of a concave mirror. तो यहाँ पर बोल रहा है एक रे को क्या होगा अगर जो है फोकस से जो है पास करता है, ठीक है, कॉन्केव मिरर की, ठीक है। तो सबसे पहले कॉन्केव मिरर बना दो, सेम कॉन्केव मिरर हमने बना दिया, ये आपकी जो है एक्सिस है। तो यहाँ पर बोल रहा है जो रे है वो कहाँ से ट्रेवल कर रही है, फोकस से, ठीक है, ये एफ है, फोकस से ट्रेवल करेगी, तो वो क्या करेगी, जो प्रिंसिपल एक्सिस है उसके पैरेलल जाएगी, ठीक है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जाएगी, चाहे यहाँ से भी जाए तब भी जो है आपकी प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जाएगी। तो राइट आंसर क्या है, it emerges parallel to the principal axis, ठीक है। तो जो रे है अगर फोकस से होकर जाती है तो वो पैरेलल जाएगी प्रिंसिपल एक्सिस के, तो it emerges parallel to the principal axis concave mirror में। फोर्टीन का राइट आंसर क्या है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। फिफ्टीन देखिए, अब देख सकते हैं आप जो है मिरर के क्वेश्चन आ रहे हैं, यहाँ पर लेंस के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो फिजिक्स में किस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं आपको एक आइडिया लग रहा होगा कि हाँ ये चीज़ें तो मुझे पढ़नी पड़ेगी। फिफ्टीन देखिए, what is the relationship between the radius of curvature and the focal length of the spherical mirror of small aperture. तो इसमें आपसे रिलेशन पूछा है रेडियस ऑफ कर्वेचर की किसके साथ, फोकल लेंथ के साथ, ठीक है। तो एक स्फेरिकल मिरर है स्मॉल अपर्चर का, तो उसमें आपको जो है जैसे यहाँ पर ये आपका क्या है, फोकस है, ठीक है, फोकस है, और आपका जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है उसमें क्या रिलेशन होगा, तो वो क्या होगी, आर जो है रेडियस ऑफ कर्वेचर जो है वो किसके बराबर होगा, टू फोकस के, ठीक है, टू एफ के, तो फोकस का दोगुना होगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है।
नेक्स्ट देखिए 16, a rear view mirror of a car is. तो जो कार होती है उसमें रियर व्यू मिरर होते हैं, उसमें कौन सा जो है लेंस यहाँ यूज होता है, प्लेन, कॉन्वेक्स, कॉन्केव या नन ऑफ the above. तो बताइए कौन सा मिरर जो है यूज होता है रियर व्यू मिरर में। तो 16 का राइट आंसर क्या है, 16 का जो राइट आंसर है वो है कॉन्वेक्स। तो कॉन्वेक्स मिरर जो है यूज होता है रियर व्यू मिरर की तरह। जो कार होते हैं उनमें कौन सा मिरर लगा होता है, कॉन्वेक्स मिरर लगा होता है। 16 का राइट आंसर ऑप्शन बी है। 17 देखिए, convex lens is use to correct. तो कॉन्वेक्स लेंस जो है वो किस लिए यूज होता है, किस चीज़ को करेक्ट करने के लिए यूज किया जाता है, शॉर्ट साइट डिफेक्ट को, लॉन्ग साइट डिफेक्ट को, एस्टिग्मेटिज्म को या ब्लाइंडनेस को। तो बताइए कॉन्वेक्स लेंस जो है वो किस लिए यूज़ किया जाता है। तो कॉन्वेक्स लेंस जो है वो लॉन्ग साइट डिफेक्ट को यूज़ करने के लिए हेल्प किया जाता है। लॉन्ग साइट डिफेक्ट में क्या होता है, जो आपको दूर की चीज़ें वो तो अच्छे से दिख रही है मगर पास की चीज़ें नहीं दिखती। ऐसा करता हूँ आपको थोड़ा डायग्राम बना के बताता हूँ तब ईजी रहेगा, ठीक है। मान लीजिए ये आपकी आंख है, ठीक है, तो आंख ये आपकी है। अब आपको जैसे मान लीजिए पास की चीज़ें जो है अच्छे से नहीं दिखती, दूर की दिखती है, ठीक है, तो उसे लॉन्ग साइड डिफेक्ट बोलते हैं, ठीक है, लॉन्ग साइड डिफेक्ट बोलते हैं। इसमें क्या है, जो 25 सेंटीमीटर है, जो आपका नॉर्मल पॉइंट नियर व्यू होता है, ठीक है, नॉर्मल नियर पॉइंट होता है 25 सेंटीमीटर का होता है। तो 25 सेंटीमीटर से दूर की जो चीज़ें वो तो आपको बढ़िया दिखेगी, मगर जो उसके अंदर होगी यानी आंख से 25 सेंटीमीटर होगी वो आपको ठीक से नहीं दिखेगी। तो कोई भी चीज़ ऐसे आपके आंख के पास आएगी 25 सेंटीमीटर से, उसका जो है वो कहाँ पर बनेगा, इमेज जो है वो आपके आंख के बाहर बनेगा, ठीक है। यहाँ से जान ली उसकी जो है आ रही है रोशनी तो आंख के बाहर बन रही है। तो यहाँ पर कौन सा मिरर लगाएंगे, या कॉन्वेक्स मिरर लगाएंगे। कॉन्वेक्स मिरर लगाओगे तो जो इमेज है वो आपके आंख के बैक साइड यहाँ पर फॉर्म हो जाएगी। तो इसे क्या बोलते हैं, ये होता है आपका लॉन्ग साइड डिफेक्ट। तो लॉन्ग साइड डिफेक्ट में दूर की चीज़ें दिखती है, पास की नहीं दिखती, और उसे किससे जो है ठीक किया जाता है, कॉन्वेक्स मिरर से ठीक किया जाता है। अब जैसे मेरा चश्मा लगा हुआ है, मेरे को जो है दूर की चीज़ें नहीं दिखती, ठीक है, तो उसे क्या बोलते हैं, शॉर्ट साइटेडनेस बोलते हैं। जैसे ये मेरी आंख है, ठीक है, मेरी आंख है, मुझे 25 सेंटीमीटर में जो चीज़ें हैं वो तो अच्छी दिखेगी, जो कि नॉर्मल नियर पॉइंट होता है, मगर उससे दूर की चीज़, जैसे यहाँ से कोई दूर चीज़ खड़ी है तो मैं उसे देखूंगा तो उसकी जो इमेज है वो कहाँ बनेगी, वो मेरे आगे बन जाएगी, ठीक है, फोकस के पास यहाँ पर बन जाएगी आगे, ठीक है, यहाँ पर बैक में बननी चाहिए तभी मेरे को अच्छे से दिखेगी। तो मैं कौन सा लेंस यूज़ कर रहा हूँ, कॉन्केव लेंस यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। कॉन्केव लेंस मैंने यहाँ लगा रखा है, जैसे मेरा चश्मा है इसमें कॉन्केव लेंस लगा है, अब मेरी इमेज जो है वो बैक साइड में यहाँ पर बन रही है। तो मैंने अगर इसे याद करना होता तो कैसे कि मेरे को जो है दूर की चीज़ें नहीं दिखती, तो मुझे शॉर्ट साइटेडनेस है, यानी पास की चीज़ें दिखती है, दूर की नहीं दिखती। और मेरा जो लेंस है वो कौन सा है, कॉन्केव लेंस मैंने पहन रखा है, तभी मुझे जो है दूर की चीज़ें दिख रही हैं। तो यहाँ पर देखिए कॉन्वेक्स लेंस क्या करता है, उससे जो है आपको पास की चीज़ें दिखने लग जाती है, ठीक है, उसे लॉन्ग साइटेडनेस बोलते हैं, यानी दूर की चीज़ें दिखती है, पास की नहीं दिखती। कॉन्वेक्स लेंस लगाओगे तो ठीक हो जाएगा। मुझे जैसे दूर की नहीं दिख रही, पास की दिखती है, तो मैं कौन सा लगा रहा हूँ, कॉन्केव लेंस, फिर मुझे जो है दिखना स्टार्ट हो जाएगा। तो 17 का राइट आंसर क्या है, कॉन्वेक्स लेंस किसको करेक्ट करता है, लॉन्ग साइड डिफेक्ट को जो है करेक्ट करता है। 18 देखिए, An air bubble in water behaves as, तो जो एयर बबल होता है, ठीक है, एयर बबल होता है वाटर का, वो कैसे बिहेव करता है? डाइवर्जेंट लेंस की तरह, कन्वर्जेंट लेंस की तरह, प्लेन मिरर की तरह या प्लेन ग्लास की तरह। तो सबसे पहले जैसे अगर आपको बताऊँ डाइवर्जेंट लेंस क्या होता है, डाइवर्जेंट लेंस जैसे आपका ये है, ठीक है, तो यहाँ पर रे जा रही है तो ये आपकी दूसरी साइड चल जाएगी, ये सीधी निकल जाएगी, ये भी आपकी जो है यहाँ से फैल जाएगी। कन्वर्जेंट में क्या होगा, कन्वर्जेंट में जैसे ये लेंस है तो एक ही जगह में जाएगी, ठीक है, यहाँ से जा रही है तो यहाँ पर चलेगी, यहाँ से एक ही जगह में जो है फोकस वहाँ से चली जाएगी। तो जो एयर बबल होता है वाटर का वो कैसे बिहेव करता है, वो डाइवर्जेंट लेंस की तरह करता है, ठीक है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। एटीन का राइट आंसर क्या है, ऑप्शन ए, ठीक है, डाइवर्जेंट लेंस का जो है एयर बबल वाटर का बिहेव करता है। एटीन का राइट आंसर ऑप्शन ए है। नाइनटीन्थ है, the gap between two neurons is called, तो दो न्यूरॉन के बीच में जो गैप है उसे क्या बोलते हैं, डेंड्राइट, साइनेप्स, एक्सॉन या इम्पल्स। तो बताइए दो न्यूरॉन्स के बीच में जो गैप है उसे क्या बोलते हैं, उसे बोलते हैं साइनेप्स, ठीक है, साइनेप्स उसे बोलते हैं। दो न्यूरॉन्स के बीच में जो गैप होता है उसे साइनेप्स बोलते हैं। थर्टीन का राइट आंसर ऑप्शन बी है। ट्वेंटी देखिए, Louis Pasteur was associated with, तो आपको बताना है कौन सी थ्योरी के साथ जो है लुइस पास्चर रिलेटेड है। Theory of special creation, theory of spontaneous generation, theory of biogenesis या नन ऑफ these. तो बताइए लुइस पास्चर जो है वो कौन सी थ्योरी से रिलेटेड है, वो है the theory of biogenesis. तो बायोजेनेसिस में क्या होता है, जैसे न्यू लिविंग ऑर्गेनिज्म तभी आएंगे वो किससे, जो प्रीवियसली ऑर्गेनिज्म होंगे उनसे जो है वो रिप्रोड्यूस होंगे, ठीक है। सेक्सुअल तरीके से भी हो सकते हैं, असेक्सुअल भी। जैसे आप आए हो तो आप कैसे आए हो, क्योंकि आपके मम्मी पापा थे, तो चाहे जैसे भी वो सेक्सुअल असेक्सुअल, ठीक है, दो टाइप की रिप्रोडक्शन होती है, तो उससे जो है न्यू जो है ऑर्गेनिज्म आता है। तो वही इस थ्योरी में बता रखा है कि न्यू लिविंग ऑर्गेनिज्म है can only जो है emerge from other previously existing living organism as a result of reproduction, ठीक है, रिप्रोडक्शन के थ्रू ही जो है न्यू ऑर्गेनिज्म आएगा। तो वो इस थ्योरी में बता रखा है। तो ये किसकी है, लुइस पास्चर की थ्योरी है। ट्वेंटी का राइट आंसर ऑप्शन सी है। तो आप सारे Science के क्वेश्चन देख रहे हो, जैसे ट्वेंटी वन देखो, the solution turn red litmus to blue, its pH is likely to be. तो आपको बताना है एक सोल्यूशन है वो रेड लिटमस को ब्लू बना रहा है तो उसका पीएच कितना होगा। तो ब्लू बना रहा है मतलब बेसिक है, तो सेवन से चौदह के बीच में होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर दस ही है, सात से चौदह के बीच में, तो solution turns red litmus to blue यानी बेसिक है, ठीक है, तो सात से चौदह के बीच में होगा, दस इसका राइट आंसर है। ट्वेंटी टू देखिए, which of the following process does not involve a chemical reaction. तो इनमें से किसमें जो है केमिकल रिएक्शन इन्वॉल्व नहीं है, डाइजेशन में, रिस्पिरेशन में, melting of candle wax on heating, excretion. तो इसका राइट आंसर क्या है, melting of carbon wax on heating, इसमें कोई भी केमिकल रिएक्शन यूज नहीं हो रहा। तो ये सारे Science के क्वेश्चन है। यहाँ पर ये पीडीएफ जो है आपको डिस्क्रिप्शन दूंगा। बीस क्वेश्चन मैंने करा दिया आपको, बाकी के जो चालीस से पचास क्वेश्चन है वो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिए हैं विथ आंसर की। क्वेश्चन की पीडीएफ अलग है और आंसर की उसी के नीचे दे रखी है। तो क्वेश्चन को खुद अटेम्प्ट करो, आपको आइडिया लगेगा कितने Science के क्वेश्चन आपको आ रहे हैं, क्या आपकी Science उस लेवल की है या नहीं जैसी अलाइड में पूछी जा रही है। तो अगर आपके क्वेश्चन गलत हो रहे हैं तो आपको जो है Science में भी वर्क करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैंने आपको बताया दो सौ में से बीस के अराउंड जो है Science के क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो ये पीडीएफ जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आंसर वाली भी साथ में दूंगा।
इसे खुद अटेम्प्ट कीजिए, क्योंकि वीडियो देख तो लोगे बाद में जाके भूल जाओगे, जब तक खुद चीज़ों को नहीं करोगे चीज़ें याद नहीं रहेगी। तो आगे भी जो है आपके लिए और भी अच्छा अच्छा कंटेंट लेके आऊँगा। आज हमने Science की है, इसके बाद हम हिमाचल जी के हिस्ट्री, पॉलिटी, महात्मा गांधी से रिलेटेड क्वेश्चन, डिजास्टर मैनेजमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन, सारी चीज़ें करने वाले हैं जो भी आज तक प्रीवियसली एचपी एलाइड के एग्जाम में आई हुई है। तो वीडियो अगर अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आप हमसे ऑनलाइन कोचिंग लेना चाहते हो तो इस नंबर पर WhatsApp कर देना ऑनलाइन कोचिंग लिख के, ठीक है। मैं आपको जो है वहाँ पर रिप्लाई कर दूंगा। हम हिमाचल के सभी एग्जाम्स की जो है तैयारी कराते हैं। डेली पाँच घंटे लाइव क्लास होती है, लाइव क्लास डेली रिकॉर्डेड भी मिलती है, स्टडी मटेरियल टेस्ट, तो हर एक चीज़ जो है काफ़ी टाइम से जो है हम करवा रहे हैं। तो आप सभी को पता है, अगर वीडियोस देखते होगे तो ऑनलाइन कोचिंग के लिए यहाँ पर WhatsApp कर सकते हो। बाकी वीडियो अगर अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर देना। बाकी और भी अच्छा अच्छा कंटेंट जो है आपके लिए मैं बना रहा हूँ, जल्दी जो है यूट्यूब चैनल पे आ जाएगा, तो चैनल को जो है सब्सक्राइब भी कर लेना। बाकी ये जो PDF है बाकी ये क्वेश्चन की मैंने डिस्क्रिप्शन में डाली, खुद अटेम्प्ट करके देखिए कितने क्वेश्चन आपके ठीक हो रहे हैं। बाकी मैं आपसे अगली क्लास में मिलता हूँ, तब तक के लिए शब्बा खैर, थैंक यू।